हे एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से Bihar Board के number one channel Bihar board study पे। जी हाँ दोस्तों, यानी आज हम लोग कवर करेंगे 12th Class History के सब्जेक्टिव क्वेश्चन को। इसमें हम लोग 10 यानी सब्जेक्टिव क्वेश्चन को यानी कवर करने वाले हैं, जो बहुत ही बहुत यानी वीवीआई क्वेश्चन है, जो आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जो आपको सारा का सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो डियर स्टूडेंट, ये आपके डिमांड पे वीडियो बनाया गया है, तो इसलिए इस वीडियो का टारगेट जो है वन के का है। अगर आप वन के लाइक कर देते हैं तो आपको इसी तरह का यानी सभी सब्जेक्ट का आपको पूरे डिमांड पे आप लोगों का वीडियो अपलोड किया जाएगा आपके चैनल पे ही। और आपको यहाँ सभी यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट VVI क्वेश्चन को यानी कवर करेंगे हम लोग, जिसको आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट यानी डेफिनेटली वही आपको पूछेंगे। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप लोग को बता दें कि आपको फुल एक्सप्लेन के साथ बताएंगे आज सब्जेक्टिव क्वेश्चन को यानी कवर करने वाले हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर 2022 के लिए स्पेशल है, तो आप लोग पूरी तरह से लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ में अपने दोस्तों में एक बार जम करके आप लोग शेयर कर दें। और आपसे एक छोटी सी मेरा रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए गाइस, तो हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों को कवर करते हैं। जैसे आपके स्क्रीन पे आ गया है, देख पा रहे हैं आप लोग, क्वेश्चन आपका लघु उत्तरीय क्वेश्चन को कवर करेंगे। यह खंड ब में होता है, खंड और खंड ब में आपका डिवाइड रहेगा। खंड अ में जो होता है वो सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न होता है और खंड ब में आपका सभी लघु उत्तरीय प्रश्न रहता है। तो चलिए हम लोग जानते हैं, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है, इतिवृत्त क्या है, यानी इतिवृत्त जो है क्या है। क्वेश्चन कहता है इतिवृत्त क्या है, उत्तर आपका क्या हो जाएगा, इतिवृत्त से तात्पर्य है कि किसी के बारे में पूर्ण जानकारी, राइट। इतिवृत्त के द्वारा किसी भी चीज़ के बारे में विस्तारित से चर्चा रहती है, यानी इतिवृत्त मतलब ये हो गया यानी किसी भी चीज़ के बारे में यानी पूर्ण जानकारी होता है और उसके बारे में पूरी तरह से विस्तार से यानी चर्चा किया जाता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, यानी इतिवृत्त कहते हैं, राइट। चलिए आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और साथ में अगर आपको इसको नोट करना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा, राइट। क्वेश्चन नंबर दूसरा को देखिएगा, बहुत ही विवेक क्वेश्चन है। अकबर ने जजिया क्यों समाप्त कर दिया था? तो ये देखिए जजिया क्या होता है, ये कर होता है, यानी जो कर वसूला जाता था, यानी इतना टैक्स, यानी अभी हम लोग जिसको टैक्स बोलते हैं, तो ये टैक्स जो है वसूला जाता था, सिर्फ सिर्फ एक ही कम्युनिटी पे वसूला जाता था। तो अकबर ये सोचा कि ये सही नहीं हो रहा है, यानी एक कम्युनिटी से सिर्फ कर वसूलना ये अच्छी बात नहीं है, ये धार्मिक मतलब ये क्या है, राजनीतिक कारण बनता है, तो इसीलिए इस चीज़ को यानी हम लोगों को समाप्त कर देना चाहिए। तो ये बहुत ही अकबर एक जलालुद्दीन इसको नाम से जाना जाता है, जो जल्लाद बादशाह के नाम से इसको हम लोग जानते हैं, लेकिन इस चीज़ में वो बहुत ही उसका दिल जो है बहुत ही अच्छा था और वो क्या कर दिया था, यानी इसको समाप्त कर दिया था। जजिया एक प्रकार का धार्मिक कर था और ये जो था ये गैर हिंदुओं से वसूला जाता था। अकबर इसे आर्थिक दंड मान मानता था, यानी अकबर इसे आर्थिक दंड मानता था, उसे इस प्रकार का भेदभाव पसंद नहीं था, इसलिए उसे उसने जजिया को बंद कर दिया। ये धार्मिक कारण ने होकर राजनीतिक कारण बन गया था, ये धार्मिक कारण ना होकर ये क्या बन गया था, एक राजनीतिक कारण हो रहा था, क्योंकि सिर्फ एक ही कम्युनिटी पे ये सही नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब देखिएगा क्वेश्चन तीसरा जो आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा। विजयनगर साम्राज्य की स्थापत्य कला की विशेषता का उल्लेख करें। तो विजयनगर साम्राज्य की जो है स्थापत्य कला की जो विशेषता है इसके बारे में आपको वर्णन करना है। तो देखिए विजयनगर की स्थापत्य कला को लौकिक एवं धार्मिक दो भागों में व्यक्त किया जा सकता है। देखिए क्या लौकिक एवं यानी क्या लौकिक एवं और क्या आपका धार्मिक दो भागों में विभक्त किया जा सकता है, ठीक है। लौकिक स्थापत्य में शहरों की किलेबंदी और विशाल मतलब क्या है, कुंडों, नहरों, सड़कों तथा भवनों तथा कमल महल मतलब समाहित किया गया। यानी ये जो था इसमें बहुत अच्छा यानी विशाल कुंडों, नहरों, सड़कों आदि यानी सब तरह की यानी वहाँ क्या था यानी उसकी विशेषताएं थी, जो वहाँ का विशाल खास करके वहाँ मंदिरों का विशेषता बहुत अच्छा रहा, ठीक है। तो भवनों का जो है अच्छा रहा, ये सारा चीज़ें यानी इसकी विशेषता थी किसना विजयनगर साम्राज्य की। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका फोर नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे है, हड़प्पा संस्कृति का विस्तार बताइए। हड़प्पा संस्कृति का आपको विस्तार बताना है। तो देखिए हड़प्पा संस्कृति आप लोग जानते हैं कि हड़प्पा यानी जो है सबसे पहले हड़प्पा का खोज किया गया था, इसलिए इसको हड़प्पा कहा जाता है, हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। आपको क्वेश्चन अक्सर बच्चे पूछते हैं, आपके माइंड में भी क्वेश्चन आता होगा कि यानी हड़प्पा यानी किसे कहते हैं, हड़प्पा सभ्यता किसे कहते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो हड़प्पा का खोज किया गया था 1921 में, सबसे पहले हड़प्पा स्थल का खोजा गया था 1921 में, इसलिए क्या हो गया था यानी इसको हड़प्पा ये सभ्यता भी कहा जाता है। और आपको बता दें कि आपको अगर पूछा जाएगा कि हड़प्पा सभ्यता किस नदी के किनारे है, तो बहुत सारे बच्चे अक्सर जो है गलती कर देते हैं, क्या कर देते हैं, रावी लिख देते हैं, लेकिन ये आंसर इसका क्या हो जाएगा, सिंधु होगा। अगर आपको सिर्फ हड़प्पा का खोज अगर पूछेगा तब आपका आंसर राइट होगा क्या, यानी रावी होगा, राइट। अगर आपको सभ्यता अगर जहाँ लग गया तो आपको सिंधु नहीं, क्योंकि सिंधु आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और आपको एक जानते होंगे सिंधु घाटी सभ्यता किसे कहा जाता है, तो क्यों कहा जाता है, क्योंकि सिंधु नदी के तट पर यानी इस सभ्यता को खोजा गया था, इसलिए इसका नाम पड़ गया था क्या, सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता, राइट। चलिए आप इसका सांस्कृतिक विस्तार के बारे में जानते हैं। हम संस्कृति का विस्तार उत्तर में जम्मू जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा के तट पर तक तक और पश्चिमी बलूचिस्तान के मकरान समुद्र से लेकर उत्तर में पूर्व मेरठ तक ये संपूर्ण क्षेत्र त्रिभुजाकार यानी त्रिभुजाकार क्षेत्र में इसका क्षेत्रफल जो है मतलब कितना है, बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अगर आपको पूछा जाएगा किस मतलब हड़प्पा संस्कृति हड़प्पा जो है किस प्रकार यानी फैला हुआ है, तो वो त्रिभुज आकार में फैला हुआ है, ठीक है। और इसका क्षेत्रफल जो है बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, राइट। और इसको आप, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बाद में इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत बार यानी ये क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे ये सॉरी एग्जाम में जो है रिपीट हुआ है, आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए आज का क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके डिमांड पे वीडियो बनाया गया है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ही होगा। तो उपनिवेश मतलब उपनिवेशवादों में किस प्रकार के विचार मिलते हैं, उपनिवेश के विचारों से प्रकट होता है कि लोग जीवन का अर्थ है मृत्यु के बाद जीवन की मतलब क्या है, जीवन की संभावना और पुनर्जन्म पुनर्जन्म के बारे में जानने की इच्छुक वाट लोग ऐसा उपाय या मार्ग पाने के इच्छुक थे जो उन्हें मतलब उन्हें पर यथार्थ को प्रकृति को समझा कर समझा समझ सके और उसकी मतलब अभिव्यक्त करने की योग्यता दे। ये मतलब योगा के महत्व के बारे में भी विचार मिलते हैं। तो उपनिवेशवादी ये चीज़ आपको समझ गया होगा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसको अच्छे से लिख लेंगे आप लोग, ठीक है। तो देखिएगा इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए आप देखिएगा क्वेश्चन आपका आस्ट्री मतलब क्या है ये आपका अष्टांगिक मार्ग, ये क्या है, यानी अष्टांगिक मार्ग क्या होता है। तो देखिए महात्मा बुद्ध द्वारा निर, मतलब निर्वाण प्राप्त करने के लिए जिस मार्ग को अपनाने के लिए कहा गया उसे अष्टांगिक मार्ग कहते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें जो महात्मा बुद्ध यानी गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध का जो है उसका यानी जो जिस मार्ग पर चलना चलने के लिए वो कहता है ये, तो उस अगर मार्ग पर आप चल जाते हैं तो इसको ही अष्टांगिक मार्ग कहते हैं, क्योंकि उसमें बहुत तरह की बात बताया गया है, ठीक है। जो ये देखिए आपको हम बता रहे हैं इसके बारे में कि क्या क्या उसका चीज़ है। तो अष्टांगिक मार्ग कहा जाता है और इस मार्ग को आठ अंग होते हैं। इस आठ अंग को आपको फॉलो करना पड़ेगा। देखिए किसी भी अगर आप धर्म के हैं तो उसका कुछ गाइडलाइन होता है, उस गाइडलाइन को अगर आप फॉलो करते हैं तभी उसका यानी उस धर्म को आप अपनाएं हैं, नहीं तो अगर आप उस गाइडलाइन को अगर फॉलो नहीं करते तो उस धर्म के आप नहीं हैं, चाहे कोई भी धर्म हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो ये देखिए ये जो था यानी आठ इसका यानी क्या था, गाइडलाइन था और ये महात्मा बुद्ध के द्वारा बताया गया था और इसी को यानी क्या कहते हैं, अष्टांगिक मार्ग कहते हैं। जो इसको अपनाता था उसे वही बौद्ध धर्म को यानी अपना रहा था, ठीक है। तो ये देखिए पहला आपका इसका साम्यक दृष्टि, साम्यक वचन, साम्यक जीविका, उसके बाद साम्यक स्मृति, साम्यक संकल्प, साम्यक कर्म, साम्यक व्यायाम, उसके साम्यक समाधि। तो ये आठ था, इन आठों को आपको याद रखना है, इसी को यानी हम लोग अष्टांगिक मार्ग कहते हैं, राइट। अगर इसको नोट करना है तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। भारतीय संविधान का निर्माण कब हुआ? तो देखिए ये क्वेश्चन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आई थिंक आपको पता ही होगा कि भारतीय संविधान का जो निर्माण हुआ था कब हुआ था। जो आपको बता दें ये सबसे पहले भारतीय संविधान का निर्माण एक संविधान सभा द्वारा किया गया था, एक संविधान सभा किया गया था पहले, और इसी का यानी निर्माण किया गया था। सब कोई बैठक हुआ था, बड़े बड़े लोग यानी दिग्गज लोग बैठे हुए थे और उसी के यानी प्रस्ताव पर सबसे पहले जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसका बात रखा था, ठीक है। तो नौ सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा का यानी संविधान सभा बुलाई गई। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा इसके अस्थायी अध्यक्ष थे और ग्यारह ग्यारह दिसंबर ग्यारह मतलब उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था, राइट। दो देखिए अस्थायी अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा था और अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद था, ठीक है। उसके बाद आपको पता इस संविधान सभा को दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन क्या मतलब अथक प्रयास से प्रयास द्वारा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान का संपूर्ण रूप से ये तैयार हो गया था। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है बन करके पूरी तरह से यानी तैयार हो गया था। इसका समय जो लगा था दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लगा था, आप लोगों को पता ही होगा। और इसको जब आपको पता ही होगा छब्बीस जनवरी 1950 को यानी जो लागू कर दिया गया था। हम लोग जिस रूप से यानी गणतंत्र दिवस मनाते हैं, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को इसको लागू कर दिया था। तो आई थिंक आपको इसका इतना तो आता ही होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन आपका इतना ही ईजी से सॉल्व हो गया। चलिए।
क्वेश्चन देखते हैं, बंटवारे की हिंसा और जर्मन होलोकॉस्ट में क्या अंतर था? तो देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में भारतीय उपमहाद्वीपों की हत्या की, उप महाद्वीप में हत्या की गई, कोई सरकारी मुहिम नहीं चली थी, जबकि नाजीवादी शासन में यही हो रहा था। तो देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस में जो है उपमहाद्वीप में यानी साढ़े हत्या कर दिया था, एक मुहिम चल गया था जिसमें लोगों को हत्या कर दिया जाता था और ये नाजीवादी का क्या था, यानी नाजीवादी शासन में ये होता था और ये नाजीवादी शासन इसको कहा जाता था। भारत में विभाजन के समय जो नस्लीय सफाया हुआ वह सरकारी मतलब सरकारी निकायों के ही नहीं बल्कि धार्मिक क्या थे, बल्कि धार्मिक के थे, सॉरी कहाँ चले गए, हाँ धार्मिक, हाँ देखिएगा यहाँ आप लोग, बल्कि धार्मिक समुदायों को स्वयंभू प्रतिनिधि की कारगुजारी थी। तो ये था आपका यानी बंटवारे और हिंसा का जर्मन होलोकॉस्ट में क्या अंतर था। तो ये चीज़ के बारे में आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा। देखिएगा नाइन नंबर क्वेश्चन आप लोगों को दिमाग में, चंपारण सत्याग्रह शुरू करने के दो कारण बताइए। बहुत ही भव्य क्वेश्चन है। आप लोग जानते हैं चंपारण सत्याग्रह किसे कहते हैं, आप क्वेश्चन ये सुने होंगे। तो देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि चंपारण सत्याग्रह किसे कहते हैं तो आपको बता दें चंपारण सत्याग्रह सबसे पहले आपको इस तरह लिखना है कि ये ये ये, ये महात्मा गांधी द्वारा यह आंदोलन चलाया गया था उन्नीस सौ सत्रह में, और ये सबसे पहले यानी जो है इसका जो आंदोलन था महात्मा गांधी का, क्योंकि बिहार के एक चंपारण जिला है जहाँ के किसानों से यानी कर वसूला जाता था और वहाँ के लोग जो इसमें इसको देने में सक्षम नहीं पा सक्षम नहीं था, तो इससे इसके विरुद्ध में वहाँ के जो किसान थे, छोटे छोटे किसान इसका विरोध कर रहे थे, लेकिन इसकी कोई सुनवाई। हाँ, राजकुमार शुक्ल नाम के एक किसान थे और वहीं जाकर के यानी महात्मा गांधी को बोला था और वो आए थे अपना बिहार, बिहार आकर के चंपारण गया और वहाँ जाकर के इसका विरुद्ध यानी युवा संघर्ष किया और सबसे पहले उन्नीस सौ सत्रह में यही यानी इसका क्या था, यानी यह आंदोलन चलाया गया था। तो इसका आपको यानी कारण बताना है। आप कारण की बात कर लें, चंपारण में नील की खेती करने वाले किसानों पर यूरोपियन नीले बहुत अत्याचार करते थे। यानी क्या होता था, चंपारण जो नील का खेती करता था तो उस पर यानी काफ़ी अत्याचार कर दिया था, अत्याचार कर रहा था, तीन कटिया पद्धति लागू कर दिया था वहाँ, जो वहाँ के किसान यानी वो उसे यानी कर को देने में सक्षम नहीं होता था। ठीक है, भारतीय किसान ने यूरोपीय के इन व्यापारियों से अपने शोषण के विरुद्ध में गांधी जी से सहयोग की अपील की थी। वहाँ के किसान जो आपको बताया राजकुमार शुक्ल गया और वहाँ जाकर के वो सहयोग की मांग की। ठीक है, तो ये इस तरह का यानी चंपारण सत्याग्रह के दो कारण था। और चंपारण सत्याग्रह आपको किसे कहते हैं ये सारी चीज़ तो आपको पता ही होगा। उन्नीस सौ सत्रह में चला गया था और सबसे पहले जो कौन सा यानी किसान गया था, राजकुमार शुक्ल नाम के किसान थे और वहीं जाकर के यानी कंप्लेंट किया था इसके बारे में। तो चलिए गाइस, I hope आपको आज का वीडियो बहुत ही डेफिनेटली मजा आया होगा। अगर मजा आया तो एक लाइक करके अपने दोस्तों में आप लोग जम करके शेयर कर देंगे। तो आज का वीडियो का टारगेट है वन के लाइक का, आप लोग वन के लाइक जरूर देंगे। हमको पता है कि आप लोग वन के लाइक जो है आप लोग हंड्रेड परसेंट यानी देंगे, तब तो यानी आपके लिए मैं नेक्स्ट चैप्टर का नेक्स्ट सब्जेक्ट का लेकर के आते रहेंगे। और आप लोग जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक बार जम करके अपने दोस्तों में शेयर कर दें।